प्यारे मित्रों आप सदी को आपके यूट्यूब चैनल स्टेडी विद परशिराम में स्वागते और मैं आज लेकर आएँ बच्चों आपके लिए आठी कक्षा के लिए हमारी जो तृतिय भाषा हिंदी पाट में लगा हुआ दूसरा पाट मिर्च मसाला और इस विडियो में बच्चों पूरी तर से मिर्च मसाला पाट का सारांच और प्रस्नेदर को देखने वाले हैं देखेंगे और आगे के स्लाइड में पाट में मिलेगा आपको विदा है और विदा यानि लोक कता विदा का होता है और आगे लोक कता के बारे में भी जानकारी प्राप्ट कर लेंगे और पाट के नए शब्द की अर्थपर और पाट का अर्थगरन करेंगे पूरा पाट हम विस्तार से पढ़ लेंगे और उसमें कौन-कौन से बातों को आप ध्यान में रखना है उस पर भी चर्चा कर लेंगे और पाट के अंत पर रहे अभ्यास में कई गती वीदी में प्रस्थियोतर पर चर्चा करेंगे और व्याकर्द में सद्या और मुहावरे के बारे में हम विस्तार से जानकारी प्राप्त कर चलेंगे आगे पाट का विदा बचो इस पाट लोक कता विदा का है और लोक कता के बारे में थोड़ी सी जानकारी यहां पर में देने के लिए प्रयास किया हूं यहने लोककता है वे कहानिया है जो कुछ नए कतानक रूडी और शेली के बारे में परचे प्राप्त होता है यहने लोककता एक प्रकार की कहानी होती है हमें कई नए कतानक रूडी और शेली के बारे में परचे देने क्या काम यह लोककता द्वारा होता है और आगे इसकी जो सरर सीधी साधी शैली होती है बहुती सरड़ता से शैली होती है समझ सकते है आराम से और जो लोककता की क्षेतर की बोली में ये लोककता है सुनाई जाती है जो वहां की जो प्रादेशिक जो क्षेतर की सीमा की जो बोली है ना उसी बोली में यह कहानी भी स नाई जाती है और राजस्तन गुजरात करनाटक बिहार आदी राज में अपने ही बाशा में लोक कता प्रचली थे यह पूरी तरह से भारत के अलग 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 बोली जाने वाले बोली में लोक कता प्रचली थे लेकिन आम तोर पर हमें राजस्तन गुजरात करनाटक बिहार जो लोक कता है ये बहुती प्राचली थे तेको बच्चो कन्याड में इस प्रकार के हैं लोक कते अन्दर एना पांदर इदु कते वंदु प्रकार कते गले अंत करीती वी जो यूगलेंद नमगे वसदागिर्थकांद कते गले रूडी मत्तु शेलिय परिचेसी गत्तें इदर शेलिय बढ़श्टु सरललते इन्द कुडे रत्ते प्रादेशिक ख्षेत्रगलली मातनार्थकांद वंदु भाशेगल मेले इकते गले ननाव केलस्ती वी तो लोक कतेगल बगिर्थकांद वंदु माहिती सो बच्चो इस पर मिर्च मसला पाट के आशे पर चर्चा कर लेंगे कभी कभी आदमी अपने विचारों को दूसरों के साथ बाटना चाहता है यह बच्चो आदमी है ना जो मनुश्य समाज जीवी है संग जीवी है और उस उसके जो विचारों को क्या करते की दूसरों के साथ बांट लेने के लिए इच्चा करता है लेकिन उसे यह ध्यान रहे कि राज की बात बताने से पहले वह सावधानी बरते लेकिन उस आदमी को क्या करने की एक भात ध्यान में रखना है कई उसमें से राज राज यानी रह जो राज की बाद बताने से पहले खुद क्या करना है कि जागुरूप रहना है क्योंकि कही राज की बाद दूसरों लोग उसका बहिरंग किया तो उसका नुकसान खुदी जहलना पड़ता है सो मनुष येन माणवेका पान तंद्रे बेरे और मुंदे विचारों नहांचे कोलवागा कि लोग दिश्टो रहश्रवा गिर्टकंता मातरला नहीं हिरो किन्ता मुंचे यच्चरव नवाइस बेकू इल्लन रे आ मातिन कुर्दा गिर्टकंता बहिरंग आईत तंद्रे आतर वचाम इस पर नए शब्दों के बारे में आपको अर्थ सही थाम कन्नड में भी अर्थ देने के लिए प्रयास करता हूँ कसम सवगंध शपत प्रमान प्रतिद्नियांत करिती वी और बात को पचाना है और नी किसी बात को चिपा लेना याओदे वन्द मातन न फूर्थ येन पंद्रे मुच्चडो दनन आव बात को पचानांती वी पेटफुलना किसी बात को कहने के लिए उत्सकोन याओदे वन्द मातन न फूर्थ येलिके बलश्टु आच्चर रागिते वल्ला वन्दो आसक्ते न तोर्थ येला दनन पेटफुलना आंती वी राज अंद्रे रहश्य स्वादु सारला वगिर्थ तक अंत अदु गोप्यांत करिती वी पेटफट जाना आंता इदे पेट फट जानना आंतन रे पेट में बहुत पीडावना वट्टे उन्ना आगवन्थ विक्रुत अवस्ता में आना विक्रुत रूपक के बत्तालवदु बात ऊगलना रहश्य बात को प्रकड करना रहश्य वगिर्थ तक अंत मातन प्रक्ड मोडो दनने ना बात उगलना खबर अन्दर है समाचार हाल अन्द कर दिवी विशय सुद्धिय अन्थुवी कडगे गोरै अन्था अन्दर है नपंदर है गुबब ची स्प्यारौ अन्थ कर दिवी एक दीन शाम को बोलू आंगन में बेटकर दू थीरहाता यहाँ पर एक दो चरित्र चित्रने, दो कैरेक्टर है पात्र है, पहला है कि भोलू है और दूसरा है कि हीरा है, अलग प्रकार के लेकिन मुख की दो पात्रों पर ही यहाँ कहानी बढ़ गई है, यहाँ एक दिन शाम को भोलू अपने घर के आंगन में बेट कर रहा था कि पी रहा था, उसे खासी आई, दूद का लोटा लुड़क गया, अचानक जब भोलू तो दूद पी रहा था, लेकिन क्या हो गई कि खासी आगई, और इस खासी के कारण उसके हाथ में जो दूद का लोटा था, वह लुड़क गया, लुड़क गया, यहनी जुक गया, तता थोड़ा सा दूद मुह से निकल कर जमीन पर फैल गया और इस कारण जो दूद पी रहा था वह दूद क्या हुआ कि मुह से निकल कर थोड़ा दूद जमीन पर फैल गया फैले दूद में उसको दो पंक दिकाई दिये जो जमीन पर फैले हुए दूद में दो पंक दिकाई दिये भोलू को वह गवरा गया यहां देकर भोलू बहुत ही चिंता में पड़ गया अपनी पत्नी हीरा को बुला कर कहा और जैसे भूलू की पत्नी का नाम हीरा है बच्चो और भूलू हीरा को बुला करता है कि देखो तुम किसी से नहीं कहोगी तो मैं तुम से एक बात बताओं यानि वह कहता है कि मैं आपको एक बात बताता हूँ लेकिन आप किसी से मत कहना और उसी बात पर कसम से किसी से नहीं कहूंगी और वह कहती है कि हीरा कसम से मैं कसम से मैं वचन लेती हूँ मैं प्रतिद्या करती हूँ कि मैं जो आप कह रहें वह बात मैं किसी से नहीं कहूंगी बोलु ने दूद में पंक की बात बता दी और जैसे बोलु जो दूद में उसे दोग दिखाई दिए वह बात बोलु क्या किया कि अपनी पतनी हीरा को बता दिया यह बोलो घर में आंगन में बैट कर दूद पी रहा था और अचानक खास्तिया लोटा लुड़क गया और जैसे जमिन पर थोड़ा सा दूद फैल गया फैले हुए जमिन पर दो पंक दिखाई दिये बोलो को और वह बहुती चिंता में था और चिंता के कारण इसी चिंतित ब चादर किये शाम को भोलो आंगन में बैट कर दूद पी रहा था लोटा लुड़क गया दूद जमिन पर फैल गया फैले हुए दूद में भोलो को दो पंक दिखाई दिया और भोलो अपनी पतनी हीरा को कहता है कि देखो तुम किसी से नहीं कहोगी तो मैं तुम से एक बात बताओं और इस पर हीरा भोलो को कहती है कि कसम से किसी से नहीं कहोगी आगे और भी पाटे बच्चो हम पूरी तरह से जानकारे प्राप कर लेंगे फर्स्ट प्याराग्राप से पहले अनुचेत से आपको क्या करना है कि इन चार मुद्धों का आपको याद रखना है मिलें और भी नए वीडियोज में किसी से नहीं कहोगी तो मैं तुमसे एक बात बताऊं नोडो ना नीनुँ यार कू हिळदे इत तन्रे नानु निन गेवन मातन नहीं तन्रे अन्थेहता ने कसम से किसी से नहीं कहोँगी पत्नी बोली अन्दर आतने हैंडवती आर चमप हिळधा नपन्र कसम से प्रमान माढळ हेलतीनी अंदर वच्चन कोड़ हेलतीनी नाने आरमुंद हिळवोधीला नथेहता आवाग भोलु ने दूद में पंक की बात बता दी, आवाग भोलु येन माड़ताना पांथpla सो बिद्दिर्थकंथा हाली नीलिर्थकंध रेक्या मात नेन माड़ताना पांथ। तन्न हेंड़ती हीरा निगे तुलिस कोड़ताने इल्ली एनला नियु नेनपिनल इटकोड़ बेकोवान तन्रे सो मदलनेदा इर्थकन तद्दू शाम्पु भोलू आंगन में बेटकर दूद पी रहता लूटा लूडग गया दूद जमीन पार्थन गया संजे भोलू तन्न मनेया अंगलदली कुड़ितु कोंडो हालन कुड़िता इद्दा हालीन लोटक लगड़े बित्तु आ वंदो बिदिर्थकन ता हालीनली एन आईता पांतन रे आतनीगे यरेडो रेक्केगलो एन माणतो पन्र बोलूगे कान स्थिताओ बोलू अपनी पत्नी हीरा को कहा की देखो तुम किसी से नहीं कहोगी तो मैं तुमसे एक बात बताऊ बोलू तन्न हेंडती हीरा निगे हिलता नेन पन्रे नोडू नीनि आर्गु हिलते तन्रे नानुदे निगे वन मात हिलती नांतले पंताने अवगा हीरा बोलु को कही कि कसन से किसिसे नहीं कौँगी सो अवगा हीरा बोलु के निला तलप्पन्दर मिज़कु कोड़ा प्रमाने माल फ придवा तेनी सोना नियारगु हिलो दिला अंत हिळतल सो इश्ट्टु इत्तु इन्नु मुंदीना प्यारा ही गिदे हीरा इस बात को पच्छार न पाई आदरे हीरा एन माणतला पंदर इमातना की सैसी कोल्डो दिल्ला उसका पेट फुल ने लगा पेट फुल ना इसकारते की बुच्छो किसी से किसको तो बोलने के लिए उच्छुख होना सो यारा दरू मुंदी हेली केन माणतला पंदर हातो रेयोदु अपनी पडोसन चंपा से कहा आतला नेरे वर्योडु चंपा हीरान नेरे वोल यारा पंदर नेवर चंपा सो आतनिक हेल तळके ना पंदर एक राजकी बाते वंदो रहश्रवाद माती दे जानती हो आज क्या हुआ सो निन गवताईता इवा ते नाइत वांत उनके मुह से कबुतर के पंक निकले अवर बायिंद सो पारिवाळ दरेक्केड़ हर बंदवु बहुत सारे भळश्टू मुझे चिंता हो रहे ननक भळश्ट चिंते आगी दे पर किसी से मत कहना आजरे निमी आरब मुंदे हेल बेडा चंपा बोली तुम्बी किसी से मत कहना लोग बात का बतंगड़ बना देंगी जन एन माडबो ता पंदर यहला कड़े रगळे माडबो दू अन्त यारू चंपा तन्न वंदू गेड़ते अगिरतक कंता हीरा लिगे एन माडबो ता पंदर संत इस्ती सांत्वा न वन्न कोड़ता ले इस प्याराग्रप दल्ली इरड़ डायलाकुड़ न ताउ निन अपने जुकड़ वेक्म सामवाद गळू हीरा अपनी पडोसें चंपा से कहती है कि एक राज की बाते जानती हो आज क्या हुवा उनके मुह से कभूतर के पंक निकले बहुत सारे मुझे चिंता होरे ये पर किसी से मत कहना हीरा तन्न नेरेवरलाद चंपा गेलतल पंदर वंदु रहश्य वाद गोपेनिय वाद माती दे स्वादेन अन्त निन गवत्ता इवत्तु अवर बाईंद बढ़श्टु वंदु कभूतर द रेक्केगळु पारिवा लोग बात का बतैंगड बना देंगे, जन एन माढळबोववदु इद नेल्लनों कुड रगले माढळबोवववदू इद नेल्लनों कुड वर बिच्चिडबोववदू वन्दककंत मात् सात्वनवंन हीरा तन गिळती यरत्त कंत, हीरा तन नेरवला इरत्त कंत, एन पultural अपनी सहेली चमेली को देखते ही उसने सारी बात उगल्दी चमप एन माड़तलापन्दर चमपान सहेली अंदर गिलती चमेली आँ चमप एन माड़तलापन्दर चमेली के नोर नोर तने इन माड़तलापन्दर यल्ला मातन खुड एन माड़तलापन्दर हेलताडे करने से पले चमेली से वाधा करवाली या अधरुकड माथिळो कींत मुँझे इल मड़ तलपांद्रकी प्रमानवन्नु कुड तोउल रिताले वाधा अंतनरे प्रतीद नेवच्चन चमपा बोली अवागा चमप हे निल तलपांद्रकी गिलाती चमेलीगे देखोतो नोडु बोलुजी को आज खासी आई बोलुगे ओ तेना इतु ख्यम बन्तु अवर उनके मोवसे एक पूरा कबुतर निकला अवर बाईंद वंदु पूरा अगिर्थक कंत वंदु पारिवाड़ाने हरगड़े बन्तु चमेली को विश्वास नहीं हुआ इमात येन अगोधिल पादराकी गड़ती चमेली गे विश्वास अगोधिल नमबोधिला पूरा कबुतर सो पूरान कबुतर कबुतर तो इतना बड़ा पक्षी है खाया कैसे ओगा पारेवाडरे इस्ट दोड़्डो अगिर्थककंत पक्षेती अधन हेंगव अकंड़ाग तिंदिर वोवद अंतक कंत वंदु प्रस्ने चमेली गे काड़ताद चम्पा अडिर्थककंत मात्व चमेली गादु विश्वास बरोधिल्ला मुझदे ओनि दे अंतन तन्रे इ वोंदो पैरागराप दल्ली नुगडा नीवों वंदिश्टु मात्र वैंने निनिप्न निट्ट कोड़वेकू ए नदप पंधर फस्त मंदू चम्पा सोस्तिये की अगर में किसी से नही कई तो भोलु का पेटफट जाएगा चम्पा गेनन स्थेत पंद्र ना इमात्तन यार्ब्द मुंदनू कुड़ हिळदेत पंद्रे सो भोल्वी न वट्टे एनाग बोधू हड़दो बोध वन्त हिळदताले प्रो कोलताले इरणे देनाग पंद्र चम्पा सारी बातों को अपनी सहेली चम्मेली को बता देती दुझे चम्पा चम्मेली को कती है की देखो तो भोलूजी को आज खासी आई और उनके मुवसे एक पूरा कभूतर निकला आ चम्पा तन ने गिलती एगिरत खांता चमेली गेने अथाल पांदर नूडू, बोलु गेंवत्तु क्यमु बन्तु, अवर बाई忍द वंदू, पूरा एगिरत खांता खांता थाकंता खांता थाल आधे मात्ती गैंचेयें सो पूरान कभुतर, कभुतर तो इतना बड़ा पक्षी ही, खाया कैसे ओगा सो पारिवाल इस्टो दोड़ु पक्षेती, अधनाव अकंड हेंग तिंदीर वोवदु वन्तेन, माड़तल अप्पांत अंदर चमेली सो इदो वोलु दिन्दा चमपांत अंदर चमपांत अंदर चमेली गे बन्तो सो इल्डि तक बंदी दे, मुझे एनी तक अंदर इनस्टो वीडियो गड़ाली नोड़ो ना सो कुछी देर बाद किसी पडोसन ने सुना कि भोलू के मुह से जुन्ड के जुन्ड कबूतर, कोवे, गोरई, मुर्गे आदी निकल रहे है यानि हीरा की एक पडोसन ने यह बाद सुन लिया कि जो भोलू के मुह से जुन्ड इसकारत होता है कि बच्चो समुह ग्रूप यानि जुन्ड के जुन्ड ही कबूतर आ रहे हैं, कोवे आ रहे हैं, गोरई और साथ ही मुर्गे भी निकल रहे हैं क्यल्वे समेद नंतर एन इत्तपांततं रहे हैं, यारो अबरु निरेवर्यवर्यवर्य ओरू इमात नेलमाणतर पंद्र के च्च पोतर एन पांतर भोलूविन बाई इंद एन पांतर जुन्ड नंतर समुह गुम्प गुम्प आगी आंगी आन्गे आंगिर पारिवाड़ गाव में यहां तक खबर फैल गई कि कई आकार तता रंग के पक्षी विदेशों के पक्षी भी भोलू के मुह से निकल रहे हैं और इन पक्षियों से आकाश भर गया है राई का पहाड बन गया गाव में यहां तक खबर फैल गई सो उरिनली इदू वंद सुद्धियाईतो खबर अंदर सुद्धि समाचर अंति विए न पनर कई आकार तता रंग के पक्षी अंदर बेरे बेरे आकार अद मतु बेरे बेरे बन अद पक्षिगलू विदेशों के पक्षी विदेश दल्ली वंद पक्षिगलू सहिता भोलुके मुहसे निकल रहे हैं तो भोलुविन बाय इंद यहन माड़कत अपनर बरली कति दावू आवर इन पक्षियों से आकाश भर गया है इदे पक्षिगलू इंद इडी आकाश यलल्लै यहन माड़ित अपनर पक्षिगलू इंद सो इस्टु अधे वंदु मात्य नायता पंद्र उरी रत्तुम्ब यल्लाय नायतु हभि कोड़ीतु सो सल्पाईले नियु याद्र कीए सो इकल वंदिस्टो विशेगल नता उनने पिनलिट कोड़ वेका गत्ते वन्ने दु किसी पडोसने सुना की यारो वब्र नेरेवरे वळो केलिश कोड़ तले भोलु के मुहसे जुण्ड के जुण्ड कभूतर कववे गोरेये अवर मुर्गे निकल रहे है भोलु विन बाई निन्द एना गौपांतर कभूतर अंदरे पारिवाल द गुम्पागिर बहुदू कागे गुम्पू गुम्पू गुरय या गुम्बच्चे गुम्पू मतु कोली गुम्पू आतन बाई इन्द बराकति दावं तक कंता मातु आ वब्ब नेरेवरे वळ यन मारतला पंदर केलिस कोलताले इरडने मात नेनेपना प्रकत कंता दो गाउ में यह बात फैल गई कि कई आकार तता रंग के पक्षी विदेशों के पक्षी भी भोलु के मुह से निकल रहे हैं और इन्द पक्षियों से आकाश बर गया है उरी न तुम्ब यल्ला सो मुंदे पाट द विश्य ही गिदे यहां चमतकार देखने के लिए दूर दूर से लोग आने लगे इवंदो बोलु विन चमतकार वन नोडली के दूर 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 दिन्द जनर एन माड़ा कतर 15 बरली के प्रारमोन माडतारे बेचारा बोलु भैबीत होकर किसी एक पेड परचिप गया और इसे लोगों को देखर भोलु ने पूरी तरसे घवरा गया और घवरा कर एक पेड़ परचिप गया आनले सो मुग्द भोलु एन माड़ता ना पांतनरे बाड़स्टु हेदर इकोंड एन माड़तानों वंदो गिड़द मेले होग एन माड़तान पंदर अडगी कोंडु कुन्दर ताने थोड़ी देर बाद सब लोगों ने उसे ढूंड निकाला केलो समयवल नंतर एल्ला जनर एन माड़तार पंदर होड़की कोड़ उड़कतार सो उसकी गवराड देकर लोगों को समझ आया की किसी वी रहष्यकों बताने सेपले दस बार सोचना चाहिए अ यल्ला जनरु आ पाप मुग्द गिडद मीलोगी कुन्तिर्दन नोडी आवरे एन माड़तार पंदर एन पंदर आवदे वंदु रहष्यवाद मात्तन नाव हिळोकीन्त मदलु हत्तु सारी नाव एन माडवेका पंदर विचार वन्न माडवेको अधू सत्ते इदे सुल्ण इदे आन्तकंत वंदु विचार माडी अमेले निर्नेक बरवेका अंतकंत वंदु आउश्य एन माड़तार पंदर आवूरी न जनरु तिलुक्वळतारे हिष्टी तु इपाट दल इर्थककंत दु पाट मुगीतु सो मुंदे इदे सो मुंदे नदागी तंदी दीवी पाट दल इर्थककंत अभ्यास द चट्ट्वटिके गळा बग्य होगोना अब्यासे चेट मटिके गळा लिर्तकां दा मुख्य प्रस्ने वंदू एक वाक्य में उत्तर लिखिये अधर लिर्तकां दा मौधल प्रस्ने एक दीन भोलू क्या कर रहा था स्वात्र लिद उत्रबंबिटू थामें गवत्ता गिरभोधू एक दीन भोलू आँगन में बैटका दूद पी रहा था प्रस्ने ओडुद में उसे क्या दिखाई दिये उत्रबंबिटू धूद में उसे धो पंक दिखाई दिये प्रस्ने नाल्कों बंदु हीरा किसे न पचापाई? अदर उत्रबंदिटु हीरा भोलू की बात को न पचापाई? हीरा पुलों की पात को न पचापाई? प्रस्ने आरू बंतु चमेली ने चमपा से क्या कहा अजर उत्रबंबिटु मकड़े चमेली ने चमपा से कहा कि पूरा कभुतर कभुतर तो इतना बड़ा पक्षी है खाया कैसे होगा प्रस्ने एरू बंतु दूर दूर से लोग क्यों आने लगे अजर उत्रबंद बिट्टू, भोलू की चमतकार देखने के लिए दूर दूर से लोग आने लगे प्रसने एंटू, बेचारा भोलू ने भैवीत होकर क्या किया और बचो इस प्रसन का उत्तर है कि बेचारा भोलू भैवीत होकर पेड़ पर छिप गया बचो यहां तक आठ प्रसन थे, एक वाक्य में लिखने थे, आपको एक वाक्य में उत्तर लिखने में कई शब्द या वाक्याउश को प्रयोग नहीं करना है, वर्ड और फ्रेस का उप्योग नहीं करना है, पूरी तरस एक वाक्य में या आपको क्या करना है कि उत्तर लिखन के लिए प्रयास करना है उसमें पहला प्रस्थ में है बच्चों भोलू क्यों घवरा गया और उसका बहुत या आसान से उतर है बच्चों पहला करगरफ में वी है उसका उतर एक दिन शांक को भोलू आंगन में बेट कर दूद पी रहा था और खासी के कारण दूद का लोटा नुडग गया इससे थोड़ अदूद जर्मीन पर फैल गई इससे भोलू को दो फंक दिखाई दिये इस कारण भोलू घवरा गया और आगे है बच्चों रस्त दो आ गया हीरा ने चंपा से क्या कहा और उसका उत्तर ए बच्चों हीरा ने चंपा से यह कहीं कि एक राज की बाते जानती हो आज क्या हुआ उनके मुह से कभूतर के पंक निकले बहुत सारे मुझे चिन्ता हो रहे है पर किसी से मत कहना और यहां तक थे बच्चों मैं कुल मिलकर पार्ट का अंतिम भाग का आपको उरन किया करणड में और आब्यास में से एक वाकी के लिए 8 प्रस्णों थे 8 प्रस्णों उत्तर और 2-3 वाकी में 2 प्रस्णों के उत्तरों के शुरू करेंगे अगला पार्ट में जो तीसरा प्रस ने भूलु की बारे में यह कही कि देखो तो भूलु जी को आज खासी आई और उनके मुह से एक पूरा कबुतर निकला उसी पकर प्रस्ण चारे बच्चों शाम तक गाउ में कौन सी खबर पहिन गई उत्तर है कई आकार तता रंग के पक्षी विदेशों के पक्षी भी भू प्रकाश भर गया है यह खबर गाउ में शाम तक पहिन गई मुख्य प्रस्ण तीन पर है बच्चों विलोम शब्द लिखना है वहाँ पर एक आपको उधारन दिया गया है कि जमीन का विलोम शब्द आसमान है और उसी प्रकार आना का विलोम शब्द जाना और बहुत कम आगे है बच्चों और भी कुछ विलोम शब्द आ गये विश्वास का विलोम शब्द है अविश्वास और बड़ा चोटा गाउं को शहर करते हैं या नगर भी है दोनों ही इसके विलोम शब्द के रूप हते हैं और विदेश को स्वदेश या देश इस प्रकार मुख्य 3 पर 6 आपको क्या करना था कि बच्चों विलोम शब्द लिखना था अब आगे आ गया प्रस्ण 4 है मुख्य प्रस्ण 4 पर लिखा गया कि अन्य वच्चन रूप लिखना है देखेंगे कौन-कौन से अन्य वच्चन रूप है यहां पर एक उधारने दीन दीन है और उसी प पुरुए गोने वाले शब्द हिए इन शब्दों का रूप नहीं बदलताये चाय वो एक उचन में हो या बववचन में हो इटेखें यह इन्ट्व शब्दाग्ण मत्तों बववचन अदली हीगे इरतावे यहावत्त तु कुडवा, आउ एक वचन मत्तु बववचन अ थो हुवा कोववेई दे सो गोरया गोरये मुर्गा मुर्गे बेचारा बेचाराए वादा वादे सो इतना घृतक कांत दू बहुव चना रूपदले मारतक कंत यड़निया माजरी इत्तो उसी प्रकर दूसरा प्रस्ण दिया गया उत्तर भी आ गया भोलु ने डैश में पंक की बात बता दी और उसका उप्रा बुच्छो दूद में पंक की बात बता दी प्रस्ण तीन भी आ गया हीरा का पेट डैश लगा और उत्तरे की हीरा का पेट फुलने लगा प्रस्ण चार आ गया लोग बात का डैश बना देंगे लोग बात का बतंगड बना देंगे प्रस्ण पांच है चम्पा ने अपनी सहेली ड्याश से सारी बात उगल दी यानि चम्पा की सहेली का नाम चमेली उसी प्रकर प्रस्ण चहता बच्चों गाउ में खबर पहल गई कि पक्षियों से ड्याश भर गया और पक्षियों से सारा आकाश भर गया आकाश था उसी पकर प्रस्ट छे आगे बच्चो पक्षों के नाम कन्नड या अंग्रेजी में आपको क्या करना है की लितना है यहापर मैं कोश्टक ही लाया हूं चाहिस में अंग्रेजी के शब्द है उदारन दिये गए कबूतर को पीजन करते हैं तोता को पैरट मैना को मैना कोवा को क्राव बास को हॉप करते हैं इद को वल्चर गोरया को स्पैरो बगुला को वैडिंग बड करते हैं मुर्गा को हैन करते हैं और चमगादर को फ्लीटर या मोस भी करते हैं यहां प्ुरूदा करना है पर्ला प्रस्थ्म होगा है यहां पर को और यलही। इस पर कर्षिपा हुआ है् इसे दुआ गया बच्चों जब घुलाब देखते हूं कि फुश्रिव होती है यहां पर है और आग सीr आप प्रसन 3 आगया तुम मुरूगाली में घुमो रमेश यहां पर और यह पर मोह है यहां पर रहे हैं मोर इस प्रकारी परक्षी का नामार पर शिपा हुआ है यह था प्रस्न 3 तो मुक्य प्रस्न 8 पर चलेंगे सार्टक वाकि बनाएए और इसमें प्रस्न 8 में कए आपको पक्षव के निवासिस्ताने वह आप पो जाना है वह आप खुद करें वहाँ पर आल्रेडी उत्तर है अब सार्थक वाकि बनाने में पहला वाकि दिया गया है कि कहूंगी कसम नहीं से किसी से और इसका उत्तरवचों कसम से किसी से नहीं कहूंगी दूसरा प्रस्न है गया न से रहा चमपा और उसका उत्तर रुचों चमपा से रहा न गया तीसरा प्रस्न आ गया आई खासी को भोलू जी भोलू जी को खासी आई प्रस्न चार है आने लोग चमतकार यहां देखने लगे यहां चमतकार देखने लोग आने लगे प्रस्न दस में है इनके चलने का तरीका को आपको क्या करना था की बताना था उसमें पहला है मचली पानी में तैरते हैं दुसरा है सांप जमीन पर रेंगते हैं तीसरा है चालवर चार पैरों से भागते हैं प्रस्न चार पक्षी पंकों के सहारे उड़ते हैं और पांच वाए बचो मेंडग डैश हुए आगे बढ़ते हैं मेंडग फुदकते हुए आगे बढ़ते हैं प्रस्न 11 है देखो आप कोयल के बारे में कितने जानते हो कोयल के बारे में आपर वाक्यों में आपको क्या करना है कि कई शब्दों को भरना था कोयल एक पक्षी है याँ पर पक्षी शब्द भरा गया है उसका रंग ड्याश होता है उसका रंग काला होता है और वह ड्याश ज में गाती है वसंत रुट यहां पर वसंत रिखना था और चटा है वह अपने ड्याश कोय के गोसले में देती है अंड़ा और सात्वा है केवल ध्वनी से हम कोयल तता कोय में अंतर कर सकते ध्वनी आखपर शब्दा कोई क्या करना थे कि उच्छो भरनाता यहां तक मित मसाला पाक खतम हो गया मेरे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद